इसाई धर्म के पवित्र तीर थी स्थल्म इसाई धर्म के पवित्र तीर थी स्थल्म गोल गाथा यरुशलम इस्राइल इसाई धर्म के यरुशलम में स्थी थे धर्म चर्चाव दोहोली इसकल पचर यरुशलम इसराइल यरुशलम के पुराने शेत्र की दिवारों से सटा एक प्राचिन पविश्तर चर्च है जिसके बारे में माननेता है कि यहीं पर प्रभु यूश्यू पुनु जी उठे थे मानना यह भी जाता है कि यहीं इसा के अंतिम भोज का इस्थल है वेटिकन सीटी रोम इटली रोमन केथोली किसाईयों के लिए वेटिकन सीटी सबसे मतपूर्ण है यह एडली के अंदर रोम की टाइवर नदी के पस्चिमी किनारे पर 108 एकड़ की भूमी में फेला हुआ एक सुतंत्र रास्ट है यहाँ पर इसा मसी के बाराशिश्यों में से एक सेंट पीटर की कब्र है वेटिकन सीटी रोमन केथोलिक इसाईयों के लिए एक पवित्री स्थान है यहीं से केथोलिकों के प्रमुक पोप का चैन होता है सेंट थामस चर्च भारत भारत में सबसे पेले इसाई धर्म का प्रचार प्रसार इसा मसी के बाराशिश्यों में से एक संट थामस ने दक्षिन भारत के चैन्ने से शुरू किया था इसी संट 72 को उनके निधन के बाद चैन्ने के पास माईलापूर से लगबट 5 किलो मेंटर दूर एक पहाड़ी पर उनके भारती अन्याईयों ने उन्हें दफनाया और एक भव्य गिरजा घर बना दिया था इस जगों को आजकल थामस माउंट के नाम से जाना जाता है बैसिलिका आफ बाम जीजस गोवा भारत भारती राज्यों गोवा की राजदाने 25 से 10 किलो मेटर दूर ओल्ड गोवा में स्थितिया चर्च विश्व भर्में सम्तफ फ्रांसिस जेवियर की समाधी और उनके पईतर पार्थी शरीर के अउश्यों की उपस्तिति के कारण प इस चर्च का निर्मान सन 1544 में सुरू हुआ और 1605 में इसका अभिशेक हुआ था दो दिसंबर 1552 को एक समुदरी यात्रा के दोरान चीन में संत जेवियर की मृत्ति हो गई थी लेकिन उनकी च्छनुसार उनके पार्थी शरीर को सन 1554 में गोवा लाया गया कर दो